नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अठारह की क्रांति के परिणामों पर चर्चा करेंगे कि अठारह की क्रांति के क्या-क्या परिणाम रहे। यद्यपि अठारह की क्रांति का उद्देश्य भारत को स्वतंत्रता दिलाना और ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत से भगाना और पूर्ण पूर्व की व्यवस्था को स्थापित करना था, इसीलिए इन्होंने मुगल सम्राट को अपना, मुगल सम्राट बहादुर शाह ज़फ़र को, बहादुर शाह को अपना नेता बनाया। लेकिन ये अपने इस उद्देश्य में सफल नहीं हो पाए और कहीं ना कहीं इसके कुछ और परिणाम निकले। सबसे पहला परिणाम और सबसे मुख्य परिणाम यह है कि कहीं ना कहीं भारत में राजनीतिक चेतना और राष्ट्रीयता की भावना का विस्तार करने के लिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति एक कारक साबित हुआ और आगे आने वाले समय में हमेशा राष्ट्रीय आंदोलन के लिए प्रेरणा बना। तो ये सबसे महत्वपूर्ण परिणाम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का था, जिसने भारत में राष्ट्रीयता की भावना, राजनीतिक चेतना जागृति और ब्रिटिश सम्राट, ब्रिटिश के ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध असंतोष की भावना को पुष्ट किया। कहीं ना कहीं इसने एक पूरे भारतवर्ष को एक सूत्र में पिरोने का काम भी किया और राष्ट्रीय आंदोलन के लिए मार्ग प्रदर्शित किया, राष्ट्रीय आंदोलन का प्रारंभ किया। इसके बाद जो अन्य परिणाम थे उन परिणामों में हम देखें तो ये बाकी परिणाम ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश साम्राज्य के लिए था, जिसमें सबसे पहला जो महत्वपूर्ण परिणाम था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अब ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन भारत से समाप्त हो गया और भारत पर सीधे ब्रिटिश क्राउन या ब्रिटिश महारानी या ब्रिटिश सम्राट का शासन प्रारंभ हुआ। और इस तरह से इसके अलावा दूसरा जो परिणाम था कि जब भारत से ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन व्यवस्था समाप्त हो गई और उसके स्थान पर सीधे क्राउन का शासन स्थापित हुआ तो प्रशासनिक ढांचे में भी परिवर्तन आया। प्रशासनिक ढांचे में जहां अभी तक सीओडी अर्थात कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स कंपनी के ऊपर सबसे सर्वोच्च संस्था थी और वही भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को की देखरेख करती थी, उसके स्थान पर अब भारत सचिव भारत सचिव भारत के संदर्भ में भारत के शासन का भारत में इस ब्रिटिश ब्रिटिश प्रशासनिक ढांचे को के ऊपर सबसे अधिक ऊंचा अधिकारी बनाया गया और उस भारत सचिव के ऊपर ब्रिटिश सम्राट होता था। भारत सचिव और उसकी एक परिषद बनाई गई जो कि भारतीय मामलों की देखरेख करती थी। संभवतया इस भारत सचिव के साथ साथ उसकी परिषद में कुल पंद्रह सदस्य होते थे और संभवतया यह सचिव ही ब्रिटिश सरकार का एक मंत्री होता था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अब भारत का शासन सीधे ब्रिटिश संसद द्वारा संचालित होने लगा, जो कि ब्रिटिश सम्राट के नाम सर से शासन करती थी। इसके अलावा अब भारत में जो गवर्नर जनरल था उसकी जगह वायसराय ने ले ली, क्योंकि जो ब्रिटिश प्रांत थे उनका प्रतिनिधि तो गवर्नर जनरल ही था, लेकिन ब्रिटिश प्रांतों के साथ साथ अनेक देशी रियासतें भी जो आई, जो कि सीधे ब्रिटिश सम्राट की मातहत थी, ब्रिटिश सम्राट के सामंत की हैसियत से थे, तो उनके साथ जब संबंध स्थापित करना हो तो वहाँ पर जो गवर्नर जनरल है उसे वायसराय कहा जाने लगा, क्योंकि वायसराय सम्राट का प्रतिनिधि था। सम्राट के प्रतिनिधि के रूप में सीधे देशी रियासतों के साथ जब संबंध स्थापित करता तो उसे वायसराय कहा जाने लगा। इसके अलावा ब्रिटिश सरकार ने घोषणा की कि ब्रिटिश सर अब ब्रिटिश ताज अपने साम्राज्य का विस्तार भारत में नहीं करेगा और भारत की किसी भी देशी रियासत को अब ईस्ट भारत के ब्रिटिश साम्राज्य में सम्मिलित नहीं करेगा। और उन्होंने कहा कि विस्तार की नीति न्याय के साथ ही भारत में समचा चलाई जाएगी। इसके अलावा इसका कारण यह था कि देख ब्रिटिश साम्राज्य या ब्रिटिश प्रशासनिक अधिकारियों ने यह देख लिया था कि भारत में अब अगर राज्य करना है तो उन्हें देशी रियासतों और जमींदार वर्ग का हमेशा सहयोग लेना ही होगा। इसके अलावा अब ब्रिटिश सरकार ने भारत के सामाजिक और धार्मिक मामलों में अहस्तक्षेप की नीति का अनुसरण किया, क्योंकि उनको लगता था कि अगर सामाजिक और धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप करेगा, करेंगे तो भारतीयों में असंतोष की भावना फैलेगी। इसके अलावा इन्होंने सैन्य संगठन का पुनर्गठन किया। अब यूरोपीय सैनिकों और भारतीय सैनिकों की संख्या को संतुलित करने का प्रयास किया। इसके अलावा जातिगत आधार पर भी नई सेना का गठन करके भारतीय सैनिकों की एकता को तोड़ने का प्रयास किया। इसके अतिरिक्त अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ही भारतीय देशी रियासतों को सीधे ब्रिटिश सम्राट के मातहत के तौर पर, ब्रिटिश सामंत के तौर पर घोषित किया गया। इसके अलावा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ही इन्होंने डिवाइड एंड रूल, फूट डालो राज करो की नीति का अनुसरण करके कहीं ना कहीं भारत में अपने साम्राज्य को चिरस्थायी बनाने का प्रयास किया। इस प्रकार अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद भारतीय जहां एक तरफ भारत, भारतीय, भारतीयों पर क्या प्रभाव पड़ा, दूसरी ओर ईस्ट इंडिया कंपनी की समाप्ति हुई और सीधे ब्रिटिश साम्राज्य का प्रारंभ हुआ और ब्रिटिश साम्राज्य ने अपने प्रशासनिक ढांचे में, अपने सैन्य ढांचे में, अपनी नीतियों में बहुत सारे फेरबदल किए और कहीं ना कहीं उन्होंने अपनी नीतियों को भारत में अपने साम्राज्य को चिरस्थायी बनाए रखने के लिए, आगे लंबे समय तक चलाए रखने के लिए स्थापित करने का प्रयास किया। धन्यवाद।